जी हाँ सभी को नमस्कार HSC SI Babu YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों आप सभी को पता होगा कि 1 जनवरी 2022 को हर्याना गौर्मेट के दोवारा कुछ भरतिया कैंसिल कर दी गई है हर्याना सरकार की अब सारी भरतिया अब CET और नए सामाजिक आर्थिक मान दंड से होगी ये भरतिया क्यों कैंसिल की गई है वो भी हम आपको बताएंगे ग्राम सचिव, पटवारी, कैनाल पटवारी की लिखित परिक्षा भी इसलिए सत्गत हुई है जो कि 789 जनवरी 2022 को होने वाली थी दोस्तों इनको किसी कान से सत्गित कर दिया गया है यानि कि भरतिया तो होंगी लेकिन कुछ समय के लिए रोक दी गई है देखें, HSEC ने जो पद विज्यापित कर रखे हैं और परिक्षा नहीं हुई है उन्हें विभाग वापस लेंगे लगभग 25,000 नई भरतिया CET के बाद हो सकेगी CET यानि कि जो Common Illigibility Test होना था उसके बाद ही ये भरतिया हो पाएंगे देखें, दोस्तों, न्यूज क्या है 1 जनुरी, हरियाना सरकार की अवसारी भरतिया Common Illigibility Test के बाद हो सकेगी हरियाना करमचारी चैना आयोग ने जो पद विज्यापित कर रखे हैं मगर उनकी लिखित परिक्षा नहीं होई है वे सभी पद संबनित विभाग वापस लेंगे और उसके बाद नए सरे से पद भेजे जाएंगे ये एक और भी अच्छी बात है कि वकेंशिया बढ़ने वाली है और साथ में गोर्मेंट चाहेगी तो इनके उपर fresh form फिलप किया जाएंगे यानि कि वो बच्चे जो form फिलप नहीं कर पाए थे पिछले एक साल के दुरान वो भी अभी अपलाई कर सकेंगे जिनकी graduation हो गई है जिनकी eligibility यानि कि योग्यता पूरी हो गई है plus to pass और बीए पास जिस हिसाब से जिस प्रिक्षा में जो भी मांगा जाए और दोस्तों उपर heading देखी से जिनकी प्रिक्षा होचकी है AWS का नो जोब का अधर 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 का वो अब घटा कर पांच कर दिया गया है यानि कि पांच से ज़्यादा मांग से उसमें नहीं दिया जाएंगे सरकार ने 30 दिसंबर को बदल दिये अंक ये महत्वण है परते सरकार ने सामाजी के आर्थिक मांदंड दस अंकों से घटा कर पांच फीज दे पांच परसेंट यानि कि सो में से पांच करने का फैसला 30 दिसंबर को लागू कर दिया गया है तो दोस्तों ये एक बहुत ही अच्छे न्यूज है कि अब उन बच्चों को जादा से जादा मोका मिलेगा आगे बढ़ने का जो कि सिर्फ मेहनत के आधार पर आगे बढ़ने का ख्वाब देखते हैं सिर्फ मेहनत के आदार पर और जो बच्चे इन 10 अंकों के सहारे सोचते थे कि 100 में से 50 ठीक कर दिये और 10 ले लिए 60 होगे सलक्षन हो जाएगा या 100 में से 70 ठीक कर दिये 10 अंक वैसे ले लिए और 80 हो जाएगा सलक्षन ले लेगा लेकिन जो बच्चा पहले 100 में से 76 लेता था सलक्षन नहीं हो पाता था लेकिन जो बच्चा सो में से पहले 66 लेता था 67 लेता था उसका सलक्षन हो जाता था ठीक है तो उसी चीज़ को देखते वे गौर्मेंट ने का एक अच्छा कदम है देखे हेल्प करना कोई बुरी बात नहीं है लेकिन इतनी भी नहीं कि सामने वाला मजबूर हो जाए हमेशा हेल्प मांगने करेए ओके दोस्तो थेंक्यू जैहिन जैभारत वंदे मातरम वीडियो अच्छा लगा है तो उपने दोस्तों में से एर करना ना भोले